इस वीडियो में अनबॉक्सिंग करने वाले इस काय के प्रीमियम क्वालिटी Nail Cutter की, Nail Clipper की 100% स्टेनलेस स्टील से बनाए। ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि इसके मैं इसे सर्च किया था मैंने यूट्यूब पे, तो इसके बहुत ज़्यादा वीडियो नहीं थे, मतलब ये Nail Clipper Cutter कैसा है, किस तरह से कटिंग करता है वगैरह, क्योंकि प्राइसिंग थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन बहुत अच्छे रिव्यूज़ है इसके काय के Nail Cutter के जो मेड इन जापान होते हैं, तो इसलिए मैंने इसे परचेस किया। और इसका जो अभी क्विक रिव्यू बना लेते हैं, मतलब किसी को आइडिया लग जाएगी अगर किसी को परचेस करना है, फोर फिफ्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के इनके Nail Clipper Cutter आते हैं, उनको खरीदना है तो उनको एक आइडिया लग जाएगा। इसलिए थर्टीन ऑफ जुलाई को इसे ऑर्डर किया था, आज जो है नाइनटीन ऑफ जुलाई है, आज मुझे ये जो है रिसीव हुआ है। प्राइसिंग यहाँ पे आप देख सकते हो हंड्रेड परसेंट जो है स्टेनलेस स्टील से जो है ये बना हुआ है। और यहाँ पे जो आपको इसके साथ जो है नेल कैचर भी मिलता है, मतलब एक कवर मिलता है इसके साथ, तो उससे जो आपके नेल जो यहाँ वहाँ उड़ते नहीं है, तो ये अच्छी बात है। तो चलिए इसे जो है झट से जो है अनबॉक्स कर लेते हैं। तो इतने बड़े डब्बे में जो है हमें एक छोटा सा डब्बा मिल जाता है, एक तरह से छोटा सा पैकेट ही है Nail Clipper का, ये रहा इस तरह से। और यहाँ पे जो मुझे लगता है कलर थोड़ा जो है मुझे डिफरेंट मिला है एज़ कंपेयर टू यहाँ पे जो है गोल्डन है और यहाँ पे मुझे सिल्वर कलर मिला, आप देख सकते हो। नंबर वगैरह सेम है, ज़ीरो ज़ीरो थ्री है, टाइप ज़ीरो ज़ीरो थ्री, इस तरह का जो आपको देखने मिलता है। और यहाँ पे जो है कुछ सील वगैरह नहीं है, डायरेक्टली आप जो इस तरह से बाहर निकाल सकते हो, बस यहाँ पे एक टेप लगाई है। तो इस तरह से कुछ जो आपको पीछे की तरफ जो इसकी सारी चीज़ें जो है देखने मिल जाती है, मतलब इसके स्पेक्स वगैरह एक तरह से आप बोल सकते हो। फाइव फिफ्टी रुपीज़ है, manufactured by Vietnam company limited, और ये वियतनाम में जो है मैन्युफैक्चर्ड हुआ है एंड मार्केटेड बाय, यहाँ पे आप देख सकते हो इंडिया प्राइवेट लिमिटेड, यहाँ से जो इसकी मार्केटिंग वगैरह के बारे में बताया है। और यहाँ पे जो है ऑनलाइन अगर आप देखो तो यहाँ पे जो बताया जाता है मेड इन जापान, बट यहाँ पे जो है मेड इन जो है ये वियतनाम है, तो वियतनाम में इसकी मैन्युफैक्चरिंग होती है सेम एड्रेस पे, और imported and marketed by Kai manufacturing India private limited, ये इनकी जो इम्पोर्टिंग करते इंडिया में। और बाकी ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो। तो इसे जो है बाहर निकाल लेते हैं एक बार इसमें से। तो पता नहीं ये फॉल्स मार्केटिंग जो है क्यों करते हैं ऑनलाइन, मतलब मेड इन जापान करके लिखते हैं, लेकिन ये जो है मेड इन वियतनाम है। तो इस तरह से जो है Nail Clipper का आपको साइज़ जो है देखने मिलता है, अच्छे खासे साइज़ का जो है स्टेनलेस स्टील है हंड्रेड परसेंट, जैसे कि उन्होंने बताया है। और डायरेक्टली जो आप इसे यूज़ करना शुरू कर सकते हैं, यहाँ पे भी ये स्टेनलेस स्टील लिखा है, आप देख सकते हो। और ये कवर जो है कुछ ऐसे आप इसे निकाल सकते हो खींच के, नेल्स को कलेक्ट करने के बाद फेंकने के लिए ऐसे नीचे से ही खींच के निकालना होता है, इसे बाद में निकालते हैं। तो इसे जो है अभी क्विकली जो है मैं यूज़ करके देखता हूँ। और हिंज वगैरह जो यहाँ पे मतलब क्वालिटी वाइज जो मुझे यहाँ पे बहुत अच्छी लग रही है इसकी क्वालिटी।
यहाँ पे आप देख सकते हो। और यहाँ पे जो है कर्व ही है, कर्व होना ज़रूरी है क्योंकि यहाँ के आप नेल्स जब कट करते हो और ये स्ट्रेट होगा तो यहाँ के नेल्स कट करने में जो है कॉर्नर के प्रॉब्लम होती है, तो ये कर्व शेप लेना चाहिए आपको, ऐसे मैं रिकमेंड करूँगा। बाकी क्वालिटी साइज़ वगैरह यहाँ पे मुझे अच्छी यहाँ पे जो इसकी देखने मिलती है। तो चलिए क्विकली जो है कटिंग करके देखते हैं नेल्स की, किस तरह से जो है ये नेल कट करता है। तो यहाँ पे जो है ट्राई करते हैं। मुझे थोड़ा डर लग रहा है क्योंकि जो है फर्स्ट टाइम इससे कटिंग कर रहा हूँ और मेरे नाखून भी ज़्यादा बड़े नहीं है। तो ये वाला कट करके देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इजीली जो है कट हो रहा है, मुझे ज़्यादा प्रेशर जो है लगाना नहीं पड़ रहा है। इस तरह से जो इसकी कटिंग है, ब्लेड बहुत शार्प है यहाँ पे, तो इसलिए, और मुझे यहाँ पे कैमरा में देख के जो है कट करना पड़ रहा है, इसलिए मैं थोड़ा जो है डर के जो है कटिंग कर रहा हूँ। इसे ट्राई करते इस वाले नेल को, आप देख सकते हो इजीली जो है एकदम कट कर देता है, एकदम शार्प। तो आपको एकदम जो है ठीक से केयरफुल यूज़ करना है क्योंकि बहुत शार्प है, मतलब मुझे पूरा ये दबाना भी नहीं पड़ता है। मैं फिर से आपको चाहिए तो दिखाता हूँ। और ये जो है कट कर देता है। तो अगेन यही नेल लेते हैं क्योंकि यहाँ पे थोड़ा है, ये आप देख सकते हो पूरा मैं दबाता भी नहीं हूँ और नेल जो है कट हो जाता है। तो डेफिनेटली जो क्वालिटी है ब्लेड की यहाँ पे बहुत अच्छी जो है देखने मिलती है। और अगर आप इसे ऐसे पकड़ोगे तो नेल आप देख सकते हो नीचे गिर जाते हैं। तो मुझे लगता है कुछ ऐसे पकड़ के जो है कटिंग करनी चाहिए आपको, तो जो नेल जो है अंदर जाएंगे इसके पूरे नहीं जाएंगे, मुझे लगता है कुछ कुछ बाहर भी गिर सकते हैं, क्योंकि अगर आप ऐसे करके करो जैसे मैंने किया तो कुछ बाहर गिर सकते हैं, बट जो यहाँ वहाँ उड़ते हैं वो उड़ेंगे नहीं इस नेल कैचर के वजह से। और इसे जो है निकाल के जो है क्लीन भी जो है कर सकते हो। और इसकी भी क्वालिटी यहाँ पे अच्छी देखने मिलती है। स्टेनलेस स्टील ही लग रहा है मुझे ये भी, जिससे कि जो आप शेप कर सकते हो आपके नेल को। और यहाँ पे आप देख सकते हो क्वालिटी इसकी भी बहुत अच्छी है। इमीडिएटली जो है यहाँ पे ये नाखून को जो है शेप देना जो है शुरू करता है। यस, तो क्वालिटी वाइज जो है डेफिनेटली अच्छे क्वालिटी का जो है nail cutter है। और मुझे लगता है प्राइस भी जो है वर्थ है एक तरह से, मतलब हंड्रेड परसेंट स्टेनलेस स्टील के साथ जो है नेल कैचर वगैरह जो आपको इसमें देखने मिलता है। और ब्लेड बहुत शार्प है, तो इस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। और साइज़ भी जो अच्छी खासी है इसकी, मतलब छोटा नहीं है ये Nail Clipper, अच्छे खासे बड़ी साइज़ का जो आपको देखने मिलता है। तो डेफिनेटली अगर आपको जो है प्रीमियम क्वालिटी लॉन्ग लास्टिंग चलने वाला, मतलब इसे जो है गीला वगैरह करो तो भी इसमें जो है रस्ट वगैरह जल्दी लगेगा नहीं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट जो है स्टेनलेस स्टील है। तो लॉन्ग लास्टिंग चलने वाला Nail Clipper nail cutter चाहिए तो आप जो है काय का जो है ये प्रीमियम क्वालिटी nail cutter जो है देख सकते हो। फाइव हंड्रेड के अराउंड ये जो है ये सारे आते हैं। कलर यहाँ पे वैरी करता है एज़ कम्पेयर टू ऑनलाइन, जैसे कि देख सकते हो। और यहाँ पे जो है मेड इन जापान लिखा है, लेकिन ये जो है मेड इन वियतनाम है, तो ये बात भी जो आपको ध्यान में रखनी है। यहाँ पे आप देख सकते हो मेड इन वियतनाम। तो परचेस करना है तो आप परचेस कर सकते हो। परचेस लिंक यहाँ पे नीचे जो है डिस्क्रिप्शन में आपको जो है दे दूंगा। और आप जो इनके ये दूसरे भी जो है Nail Clipper यहाँ पे देख सकते हो, मेटालिक सीरीज़ के है जो मैंने उस सीरीज़ में से ही ख़रीदा है मुझे लगता है। प्रीमियम सीरीज़ है, एसेंशियल सीरीज़ है, थ्री हंड्रेड के अराउंड आते हैं। और ये फिएस्टा सीरीज़ ये पता नहीं मुझे, तो ये सारे आप ऑनलाइन जो है चेक कर सकते हो। और अगेन यहाँ पे भी जो है देख लेते हैं हम मैन्युफैक्चरर के बारे में। तो यहाँ पे भी जो आप देख सकते हैं ऑनलाइन मैन्युफैक्चरर के बारे में जापान का ही लिखा है यहाँ पे। पैकर जो है India में लिखा है, इंपोर्टर वाला भी जो है India में है, कंट्री ऑफ ओरिजिन जापान। तो यहाँ पे वियतनाम कहीं पे भी लिखा नहीं है, बट आपको जो Nail cutter मिलता है वो मेड इन वियतनाम वाला मिलता है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जो है लाइक कर सकते हो, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगले वीडियो में।